सो MKS में आपका स्वागत है। नीट वालों के लिए इंडिया के टॉप 15 गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज की लिस्ट यहाँ पर आ चुकी है, जैसा कि ऑफिशियली आप देख सकते हो। काफ़ी सारे विद्यार्थियों का कहना था, सर इंडिया के जो टॉप गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज है उनकी लिस्ट हमको चाहिए, कौन-कौन से टॉप के गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज है 2023 में। तो ये पूरी लिस्ट यहाँ पर वन बाय वन करके यहाँ पर कौन-कौन सा बेनिफिट आपको मिलेगा वो सारा जानकारी आपको यहाँ पर मिलने वाला है। सो प्रिय विद्यार्थियों, यहाँ पर टॉप मेडिकल कॉलेज के बारे में तो हम आपको बताएंगे ही सही, साथ में आपने जो प्रीवियस वीडियो में कमेंट किए थे, जो आपका डाउट था, जो आपका सवाल था, उनका रिप्लाई भी इस वीडियो में आपको मिलने वाला है। हर एक विद्यार्थी के कमेंट यहाँ पर देखे जाएंगे। हमारे लिए हर एक विद्यार्थी खास है, क्योंकि आपका कोई जो भी डाउट रहेगा ना, उसका क्लेरिफिकेशन, उसका सॉल्यूशन हम यहीं पर कर देंगे, ताकि आप आगे बढ़ सको और अपने माता-पिता का नाम रोशन कर सको। सारे कमेंट यहाँ पर देखे जाएंगे शुरू से लेकर एंड तक। तो चलो पहले टॉप मेडिकल कॉलेज की बात यहाँ पर कर लेते हैं, फिर आपके कमेंटों का रिप्लाई आपको मिलेगा। सो, जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, टॉप पे आता है आपका number one All India Institute of Medical Science AIIMS New Delhi, ठीक है, एम्स आता है टॉप पर। और एम्स का तो नाम चलता है इंडिया में। यहाँ पर कोई भी कोर्स आप कर सकते हो, चाहे वो एमबीबीएस का हो, चाहे वो आपके लिए बीएस नर्सिंग का हो, पैरामेडिकल का हो, ठीक है। अगर एमबीबीएस करना है तो नीट का फॉर्म आपको भरना होगा। अगर बीएस नर्सिंग करनी है ना तो उसके लिए बीएस नर्सिंग का अलग से फॉर्म भरना होता है, पैरामेडिकल के लिए अलग से। फिर आता है आपका आर्मेड पॉट्स मेडिकल कॉलेज, और आपने मौलाना आज़ाद का नाम भी सुना होगा, वो भी काफ़ी फेमस है। और फिर आता है आपका जिपमर, जवाहरलाल वाला, ठीक है, जिपमर पांडुचेरी, ये भी टॉप में गिना जाता है। MAMC Delhi में, ये भी टॉप में गिना जाता है। फिर आता है आपका कान गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज मुंबई का, ये भी टॉप मेडिकल कॉलेज में आता है। बेंगलुरु मेडिकल कॉलेज, ये भी काफ़ी शानदार है, यहाँ पर भी नंबर आ गया तो टॉप में गिना जाएगा आपको। फिर आता है number seven Institute of Medical Science BHU, Banaras Hindu University का नाम आपने सुना होगा, ठीक है, बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी काफ़ी फेमस है, काफ़ी टॉप है, ये भी ये सारे कोर्स करवाती है। जीएस मेडिकल कॉलेज, क्या बात है, ये भी टॉप में गिना जाता है। UCMC Delhi number nine, number ten BJ medical college Ahmedabad, ये भी टॉप में गिना जाता है। वीजे गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज, ये भी टॉप फिफ्टीन में आता है। Vardhman medical college New Delhi, ये भी टॉप फिफ्टीन में आता है। CSM medical university, Gandhi medical college Hyderabad, और फिफ्टीन में आता है आपका government college and hospital Chandigarh. तो ये टॉप के गवर्नमेंट है सारे के सारे, और ये टॉप फिफ्टीन में इसको गिना जाता है। और आपको पता है बहुत सारे विद्यार्थियों के कुछ सवाल रहते हैं, चलो उनको मैं देख ही लेता हूँ यहाँ पर। और ये एकमात्र चैनल है यूट्यूब पर जहाँ पर हर एक विद्यार्थी की सुनवाई होती है फ्री में। सुनवाई तो होगी, जन सुनवाई होगी तभी तो आप आगे बढ़ोगे। तो चलो आपके कमेंट यहाँ पर देख लेते हैं। सो देखो आपके सामने सारे कमेंट मैंने ओपन कर लिए और ज़्यादा पुराने नहीं है, ये इक्कीस घंटे पहले, ये बीस घंटे पहले, ठीक है, ऐसा आपने किया था। तो Anjali Singh, thank you so much sir, thank you. Pranjali, sorry, ठीक है, प्रांजलि, ये बार बार कमेंट किया करो प्रांजलि, तो क्या है उससे कम्युनिकेशन अच्छा रहता है, जान पहचान अच्छी रहती है, ठीक है Pranjali. Anil Soni, thank you sir, thank you Anil. अब आते हैं सचिन कुमार, इनको तो मैं जान गया, ठीक है, हर वीडियो में कमेंट देखने को मिलता है सचिन कुमार का। और मॉम डैड का डीपी लगा के तो दिल जीत लिया इन्होंने, ठीक है सचिन, कोई समस्या हो तो बता देना, यहीं पर कमेंट कर देना, आप तो यहीं पर सोल्व कर देंगे। कोई समस्या हो किसी भी प्रकार की बता देना। और जो आपका फ्रेंड सर्कल है, रिलेटिव है, उनको भी बता देना इस चैनल के बारे में कि यहाँ पर निस्वार्थ भाव के सबकी सुनवाई होती है। Anjali Kori, thank you so much sir, thank you Anjali. कोई भी दिक्कत हो तो बता देना बिना किसी झिझक के। पूजा कुमावत, एक बार होना चाहिए। अच्छा, नीट का एग्जाम एक बार ही होगा इस साल, तो एक बार की संभावना है 2023 में तो अधिकतर, ठीक है ना Pooja. Krist Rajput, thank you sir very much, क्या बात है Krist Rajput. Siddharth, thank you so much sir, thank you Siddharth. और आप तो शायद हमारी ऑनलाइन क्लास में भी हो जो MKS academy पे चलाते हैं, डॉक्टर लोग वहाँ पर आपको पढ़ाते हैं, पता भी है बहुत सारे विद्यार्थी को नहीं है तो मैं बता देता हूँ, फिर वापस आपके कमेंटों पर आ जाएंगे। देखो आप सभी को पता है बहुत सारे विद्यार्थियों के पास पैसे नहीं होते तो वो बाहर कोचिंग नहीं कर पाते, तो उनके लिए हमने MKS academy यहाँ पर बनवा रखा है ताकि यहाँ पर वो तैयारी कर सके घर बैठे, वो भी, ताकि उनके रूम का खर्चा, खाने पीने का खर्चा बच सके, क्योंकि बाहर बहुत महंगा होता है, ठीक है। और यहाँ पर आप देख सकते हो पूरा प्रोसेस, और ये डाउनलोड तो करना बहुत ज़रूरी है, सारा अपडेट आपको टाइम टू टाइम मिलता रहता है, लिंक नीचे दे रखा है। और यहाँ से नीट की तैयारी घर बैठे, बी एस नर्सिंग की तैयारी घर बैठे, G N M N M की तैयारी घर बैठे कर सकते हो। क्लास लगवानी है आपको, ऑनलाइन कोर्स आपको एक्टिवेट करवाना है तो ये व्हाट्सअप नंबर है, इन पर व्हाट्सअप आप कर सकते हो, तो सारी जानकारी आपको मिल जाएगी कि कैसे आपको क्या करना है।
ठीक है ना प्रिय विद्यार्थियों। सिद्धार्थ का हो गया था। शिवा, इसका एग्जामिनेशन सेंटर यूपी में है या नहीं? एम्स का तो देखो आपको पता है कि सेंटर जो है आपके अपने स्टेट में रहता है, आपके स्टेट में ही होगा, चिंता आपको बिल्कुल भी नहीं करनी है, ठीक है। हाँ मनीषा सर आप बोल रहे हो कि डेट बढ़ने पर क्लिक नहीं हो पा रहा। देखो मनीषा डेट बढ़ गई मतलब बढ़ गई, हमने बोल दिया। अब वो आपके टेक्निकल इश्यू होगा, बल्कि आप जाकर देखो किसी साइबर कैफ वाले से बोलो एम्स की डेट बढ़ गई है, बीस अप्रैल तक हो गया डेट एम्स का, है ना, तो बढ़ गया, चिंता मत करो आप, ठीक है मनीषा, हो जाएगा, लिंक पे क्लिक भी हो जाएगा, देख लेना आप। Army, thank you sir, thank you. Archana Kumari sir मेरे फॉर्म सबमिट होने से पहले ही बोल देता है कि आपका ऑलरेडी फॉर्म भरा हुआ है और मैं अभी तक फॉर्म भरा ही नहीं है। तो उसमें जो एक काम करो, मोबाइल नंबर, ईमेल वगैरह दूसरे से कर लो आप, अगर भरा नहीं है तो, क्योंकि हो सकता है कि किसी ने भर दिया हो, तो मोबाइल नंबर, आईडी वगैरह चेंज करके भर सकते हो दूसरा, वो साइबर कैफ वाले से बोल दो, वो कर देगा उनके अकॉर्डिंग, ठीक है ना अर्चना। अगर फिर भी सॉल्यूशन नहीं मिलता है तो कमेंट कर देना। एम आर सोनी, बॉय भी एम्स में बी एस नर्सिंग कर सकते हैं? नहीं नहीं, बॉयज़ तो ओनली पैरामेडिकल का कर सकता है एम्स में, पैरामेडिकल का, ठीक है। Sunita sir B S nursing का फॉर्म तो भर दिया है, पर पैरामेडिकल का कैसे भरे? ऑनलाइन भरो, जैसे आपने बी एस नर्सिंग का भरा वैसे पैरामेडिकल का भर दो उसी वेबसाइट से, ठीक है सुनीता। प्राची सर एक मिनट इसको स्क्रॉल कर लेते हैं। मैंने पहला ही बी एस नर्सिंग का फॉर्म फिलअप कर दिया था, अब मेरे को नर्सिंग के साथ साथ पैरामेडिकल का भी फॉर्म फिलअप करना है, तो क्या मैं फॉर्म भर सकती हूँ? बिल्कुल भर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। सुमिता सर नीट का फॉर्म आया है क्या झारखंड में? नीट का तो ऑल इंडिया में बस एक ही फॉर्म भरेगा और वो निकल चुका है सुमिता, ठीक है। विकास सर यूपी में फॉर्म कब निकलेंगे? अप्रैल में। Archana thank you, thank you Archana Maurya. Ahmad love Delhi कैसे भर सकते हैं? इसका तुम्हें जो टेलीग्राम है ना, वो टेलीग्राम का लिंक नीचे दे रखा है। अब official good sir like you like A B official. Neha hello sir ji, AIIMS में बी एस नर्सिंग के एग्जाम में एस सी के लिए कितने मार्क्स चाहिए? अच्छा बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये तो। एम्स में अगर आपको बी एस नर्सिंग में सिलेक्शन पाना है तो मैं बता दूं ओबीसी वालों को चाहिए सेवेंटी फाइव परसेंटेज और एस सी वालों को यहाँ पर मान लो आप सिक्सटी फाइव परसेंटेज, इतना खूब है, ठीक है नेहा।
दीक्षा, सर गवर्नमेंट सीट कितने नंबर चाहिए एम्स में? कौन से कोर्स के लिए दीक्षा? अगर आपको एमबीबीएस करना है तो बहुत ज़्यादा नंबर चाहिए आपको, छः सौ अस्सी के अबाव जाएगा इसमें तो, ठीक है। अगर आपको बीएस नर्सिंग करनी है तो आप सेवेंटी परसेंटेज ले आओ टोटल मार्किंग का। ओम प्रकाश, दो बार होना चाहिए नीट का, एक बार ही होगा 2023 में तो देखो। वैष्णवी का कहना है फॉर्म भरने के लिए नीट देना पड़ेगा, नीट का तो फॉर्म भरना होगा आपको। अहमद, सर मैं कश्मीर से हूँ, मैं एम्स में बी एस नर्सिंग का फॉर्म भरना चाहता हूँ, तो भर दो, कोई दिक्कत नहीं है, भर सकते हो। और कोई डाउट है तो बता दो। तो जिन विद्यार्थियों को Online coaching करके सिलेक्शन पाना है तो वो इन पे व्हाट्सअप कर देना, यहाँ पर हर एक विद्यार्थी की सुनवाई हो जाएगी। अगर आपको ऑनलाइन क्लास लेनी है, पीडीएफ चाहिए, नोट्स चाहिए, TEST SERIES चाहिए, हमारे द्वारा लिखे गए नोट्स चाहिए तो बता देना।